Friends welcome back again. So आप सभी जानते हैं कि हम मार्च 2023 की अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी को पढ़ रहे थे। लास्ट वीडियो यानी कि वीडियो नंबर एट जो हमने पढ़ा था, उसमें हमने राजस्थान का बजट पूरा कवर कर लिया था। तो अगर आप वो दो पेजेस पढ़ लेते हैं अच्छे तरीके से तो आपको और कहीं से भी ज़्यादा चीज़ों को कवर करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप उस पोर्शन को, बजट वाले पोर्शन को अच्छी तरीके से पढ़िएगा, बार बार रिवाइज़ कीजिएगा उसको, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको वहाँ से देखने को मिलेंगे आने वाले आगामी एग्जाम्स के अंदर। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे पुरस्कार और सम्मान वाला पोर्शन। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि इस मैगज़ीन का पीडीएफ जो है वो अपलोड कर दिया गया है टेलीग्राम चैनल पे, आप वहाँ पर जाकर के उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का पोर्शन। और आज हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, तो हमको काफ़ी सारे पुरस्कार हैं, बाफ्टा पुरस्कार हैं, दादा साहब फाल्के है और संसद रत्न अवार्ड हैं, ये सभी चीज़ें आज हमको पढ़नी है। तो चलिए शुरू करते हैं संसद रत्न 2023 के अवार्ड से। तो देखिए ये जो अवार्ड्स हैं ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जब राष्ट्रपति थे तो उनके द्वारा ये सजेस्ट किया गया था कि जो भी ऐसे सर्वश्रेष्ठ सांसद हैं, एम, एम पीज़ हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं, तो उनको पुरस्कृत किया जाना चाहिए। तो तभी से ये पुरस्कार स्टार्ट किए गए। और 2010 में उस टाइम पे आपको पता है कि वो प्रेसिडेंट रहे थे, तो 2010 में जो है पहली बार इन पुरस्कारों को स्टार्ट किया गया है। अब इसमें देखिए कि एक लाइफ टाइम जो अचीवमेंट अवार्ड होता है, doctor A P J Abdul Kalam life time achievement award, ये भी दिया जाता है। तो वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि वो किसको दिया गया, क्योंकि इसके अलावा तो संसद रत्न अवार्ड कुल जो है तेरह सदस्यों को दिए गए हैं और दो जो है समितियाँ जो होती हैं, कमिटीज़ जो होती हैं पार्लियामेंट की, उनको भी ये पुरस्कार दिया गया है। तो उनके नाम याद रखना तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन आप लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड तो ज़रूर से ध्यान रखिएगा। तो देखिए लाइफ टाइम जो ये अचीवमेंट अवार्ड है, ये हमने जो हमारा फर्स्ट वाला जो वीडियो था उसमें भी पढ़, पढ़ चुके हैं हम। तो यहाँ सी पी I am के एक नेता हैं टी के रंगराजन, उनको जो है A P J Abdul Kalam life time achievement award से सम्मानित किया गया है। तो ये सांसद हैं, तो इनका आपको पूर्व राज्यसभा सांसद रहे हैं ये, तो इनका नाम आपको ध्यान रखना है विशेष रूप से। अब देखिए कि ये जो रत्न अवार्ड्स हैं इसके अंदर जो चयन समिति है वो देख लेते हैं। तो ये जो चयन समिति है इसके अंदर एक पूरी जूरी बैठती है। जूरी का मतलब ये होता है कि उसमें जो आपके जो प्राइवेट सेक्टर के मेंबर्स होते हैं उनको भी लिया जाता है, जो आपके गवर्नमेंट सेक्टर के हैं उनको भी लिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए कि इस चयन में केंद्रीय मंत्री अर्जुन सिंह की अध्यक्षता रही है और पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त एस कृष्णमूर्ति इसमें सह अध्यक्ष रहे हैं। नागरिक समाज जो है उसके भी कुछ लोग हैं और सांसदों की जो जूरी है उस सबने जो है इसका इन, इन लोगों का नामांकन किया है। तो एक पूरी जूरी बैठी थी, उन्होंने इसको इन मेंबर्स को इलेक्ट किया है। तो अब देखिए इसमें तेरह सदस्यों को इन्होंने चुना है अवार्ड देने के लिए। आठ तो लोकसभा के हैं, पांच राज्यसभा के हैं और दो जो है संसदीय समितियां हैं जिनको कि इन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। विजेताओं की अगर आप सूची देखें तो जैसे इनमें से एक ही नाम है, जैसे अधीर रंजन चौधरी है, ये पश्चिम बंगाल सॉरी कांग्रेस से हैं, तो इनका नाम आपको जैसे ध्यान रह सकता है। डॉक्टर अमोल सिंह कोहले हैं, सुधीर गुप्ता, कुलदीप राय शर्मा, सुकांत मजुमदार, विद्युत बरन महतो तो ये इनके नाम हैं। राज्यसभा के सदस्य देखें तो पाँच सदस्य हैं, छाया वर्मा प्रसाद, विशंबर प्रसाद और श्रीमती फौजिया तहसीन, डॉक्टर मनोज कुमार झा और डॉक्टर जॉन ब्रिटास तो ये सब हैं। और दो जो समितियाँ हैं जिनको कि ये पुरस्कार मिला है तो वो है एक जयंत सिन्हा की अध्यक्षता में वित्त पर यानी फाइनेंस पर लोकसभा की संसदीय समिति है और विजय साई रेड्डी की अध्यक्षता में पर्यटन, परिवहन और संस्कृति पर राज्यसभा की एक स्थायी समिति है। तो इन दो समितियों को भी जो है संसद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आ, उसके बाद और देखिए इसमें क्या है, आ, और तो चीज़ें मैंने आपको इसमें बताई दी है। तो ये थर्टीन्थ जो है तेरहवां संस्करण था, 2010 से ये पुरस्कार जो है वो दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार, ये भी हम पढ़ चुके हैं पहले। आ, तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो है इसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार। तो मातृभाषा से संबंधित है तो ऐसे व्यक्ति को दिया जाएगा जो कि अपनी मदर टंग जो है, जो मातृभाषा है, उसके संवर्धन के लिए, उसको बचाने के लिए, उसका प्रचार प्रसार करने के लिए कार्य कर रहा है। तो ऐसे एक व्यक्ति हैं और ये भारतीय व्यक्ति हैं, इनका नाम है डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा। क्या नाम है इनका? डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा। इनको ये पुरस्कार दिया है और ढाका में ये पुरस्कार दिया गया है बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना के द्वारा। तो पहले ये ऐसे भारतीय हैं जिनको कि ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है, पहले भारतीय हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और देखिए ये जो पुरस्कार है 2021 में ही स्थापित किया गया है और यूनेस्को के द्वारा जो है मातृभाषाओं के संरक्षण, पुनरुद्धार और विकास से असाधारण में असाधारण योगदान देने के लिए जो है वो दिया जाता है। तो तीन बात इंपॉर्टेंट है, पहले तो नाम ध्यान रखिएगा, डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा, कौन सा पुरस्कार है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार। और ये अच्छा ये जो है उड़ीसा जो है, जो उड़ीसा के अंदर जो है स्वदेशी भाषाओं के प्रचार प्रसार के लिए ये कार्य कर रहे हैं। तो एक सोशल वर्कर भी हैं और एक टीचर भी हैं, ये शिक्षाविद भी हैं, स्कॉलर हैं, शिक्षाविद यानी स्कॉलर हैं, तो ये ये काम कर रहे हैं और पहले भारतीय हैं जिनको कि ये पुरस्कार दिया गया है। अब चलते हैं बाफ्टा पुरस्कारों की तरफ। तो देखिए बाफ्टा जो पुरस्कार होते हैं इनका फुल फॉर्म तो देखिए British Academy of Film and Television Arts, British Academy of Film and Television Arts ये इसका फुल फॉर्म है। और ये जो पुरस्कार होते हैं ये ऑस्कर पुरस्कारों से लगभग तीन सप्ताह पूर्व जो है ब्रिटेन के अंदर ये दिए जाते हैं। तो ये भी काफ़ी एक उच्च स्तर के पुरस्कार हैं। और इस बार जो है ये पुरस्कार में सबसे ज़्यादा धूम मचाई है एक मूवी है जिसका नाम है All Quiet on Western Front, All Quiet on Western Front. तो ये जो मूवी है ये एक I think ये पॉलिटिकल मूवी है, पॉलिटिकल इशू पे बनी हुई मूवी है। तो उस पर ये सर्वश्रेष्ठ फिल्म भी इसको मिला है, निर्देशक भी मिला है, adapted screenplay not in English film, क्योंकि ये स्वीडिश एक फिल्मकार है, स्विस स्विस यानी कि स्वीडन के जो है फिल्मकार हैं एडवर्ड बर्जर, उनके द्वारा जो है इनको इसको निर्देशित किया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। All Quiet on Western Front movie का नाम है, नाम याद रखिएगा। और अधिकतर जो पुरस्कार हैं, एक तो इसको फोर्टीन्थ श्रेणियों में नॉमिनेशन मिला था और सात पुरस्कार जो है इसने जो है वो जीत लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें।
और देखिए इसके अंदर जो है भारतीय एक फ़िल्म है, डॉक्यूमेंट्री है सॉरी, जिसका नाम है ऑल that breathes. तो इसको जो है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री की कैटेगरी के अंदर अवार्ड यहाँ पर मिला है। और इसको निर्देशक किसने, निर्देशित किसने किया है? तो शौनक सेन जो है उन्होंने इसको निर्देशित किया है। तो ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाती है। बाकी इसमें देखिए काफ़ी सारी जो है बातें लिखी हुई है, कौन सी सर्वश्रेष्ठ फिल्म है, उसके अलावा निर्देशक है। तो इनके फिल्म और निर्देशक मैंने आपको बता दिया है, सारी कैटेगरीज आपको याद करने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव। देखिए एक तो होता है दादा साहब फाल्के अवार्ड, तो वो तो एक व्यक्ति को दिया जाता है और फिल्मी क्षेत्र में अपना योगदान देने के लिए उस व्यक्ति को दिया जाता है और वो गवर्नमेंट देती है, ठीक है। तो हमारा जो भारत सरकार में जो फिल्म समारोह निदेशालय होता है वो उसको डिसाइड करता है, तो वो अलग है, ये अलग है। तो ये Dada Saheb Phalke international film festival awards हैं, ये ध्यान रखिएगा आप। अब इसमें अगर आपको देख पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, बाकी तो मुझे नहीं लगता कि सारी चीज़ें आपको देखनी चाहिए। जैसे कि फिल्म ऑफ द ईयर जो है वो है आर आर आर, और जो सर्वश्रेष्ठ फिल्म है वो है द कश्मीर फाइल्स। निर्देशक में आर बाल्की को दिया गया है, अभिनेत्री में आलिया भट्ट गंगूबाई के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता Ranbir Kapoor. Critics best actor award जो है Varun Dhawan, critics best women का जो अवार्ड है वो विद्या बालन। इस प्रकार से जो है काफ़ी सारी जो है लिस्ट लंबी है, आप देख लीजिएगा इसको अगर आप देखना चाहें तो। बाकी मुझे नहीं लगता कि इसमें से कोई क्वेश्चन उस प्रकार से आपसे पूछा जाएगा। फिर देखिए कि जो फिल्म आर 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 है उसने जो है एच सी ए में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जो है वो जीता है। एच सी ए क्या है? तो एच सी ए जो है आपकी हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन है। तो उनके जो अवार्ड्स होते हैं उसमें बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म पुरस्कार सहित चार अवार्ड्स जो है वो आर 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 जीत करके लाया है। आपको पता है इससे पहले एक गोल्डन ग्लोब अवार्ड हुआ था जो हमने पिछली बार मैगजीन में पढ़ा था, तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स भी जो है वो इसने जीते हैं। इनका जो सॉन्ग है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में जो है गोल्डन ग्लोब जो है वो जीत चुका है ऑलरेडी। तो अभी जो आर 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 है उसने चार कैटेगरीज में और जो है हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन के अवार्ड्स जो है वो जीते हैं। अब देखिए इसमें जो है फिल्म आर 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 ने बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म पुरस्कार के अलावा सर्वश्रेष्ठ एक्शन फिल्म, सर्वश्रेष्ठ स्टंट, सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का अवार्ड भी जो है वो जीता है। तो ये क्या नाम है इसका, जो एच सी ए है यानी कि हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन जो है उसका पुरस्कार किसने जीता है? आर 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 ने चार कैटेगरीज में। नेक्स्ट देखिए कि राजा राम मोहन रॉय पुरस्कार ये क्या है? तो पहली चीज़ तो ये एक राष्ट्रीय पुरस्कार है और राजा राम मोहन रॉय के बारे में तो आप जानते हैं, father of modern India, father of Indian Renaissance उनको कहा जाता है। तो राजा राम मोहन रॉय की रचनाकार भी थे वो, छह भाषाओं का उनको ज्ञान था। उसके अलावा उन्होंने संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार इस प्रकार के जो है न्यूज़पेपर्स उनके द्वारा निकाले गए थे। तो इसीलिए ये जो पुरस्कार है जो पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करता है उन लोगों को ये पुरस्कार दिया जाता है। तो इस बार ये प्रतिष्ठित पुरस्कार जो है वरिष्ठ पत्रकार हैं ए बी के प्रसाद, उनको जो है ये दिया गया है। तो ए बी के प्रसाद को दिया गया है। और देता कौन है? तो भारतीय प्रेस परिषद यानी कि Indian press council, I P C, Indian press council जो है वो इस पुरस्कार को देता है। फिर चलते हैं ग्रैमी पुरस्कारों की तरफ और देखते हैं इसमें क्या है।
अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि ऑस्कर अवार्ड्स सभी कैटेगरीज में दिए जाते हैं, बाफ्टा पुरस्कार भी सभी कैटेगरीज मोस्टली फिल्म वगैरह सब में दिए जाते हैं। जो ये ग्रैमी पुरस्कार है ये दिया जाता है म्यूज़िक की कैटेगरी में, ठीक है। तो संगीत के क्षेत्र में ग्रैमी अवार्ड्स दिए जाते हैं और ये सिक्सटी फिफ्थ जो है वो ग्रैमी पुरस्कार था। ये दिया जाता है अमेरिका के लॉस एंजलिस में। तो लॉस एंजलिस के अंदर इनकी घोषणा की गई। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि एक भारतीय संगीतकार है जिनका नाम है रिकी केज। क्या नाम है इनका? रिकी केज। और इनको जो है विश्व स्तर पर अपने प्रशंसित एक एल्बम है जिसका नाम है डिवाइन टाइड्स। क्या नाम है? डिवाइन टाइड्स। रिकी केज का एल्बम है जिसका नाम है डिवाइन टाइड्स। इसके लिए उन्होंने, इसके लिए रॉक लीजेंड स्टीवर्ट कॉपलैंड के साथ बेस्ट इम्पर्सिव ऑडियो एल्बम श्रेणी में जो है इन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीता है। तो किसके साथ जीता है? स्टीवर्ट कॉपलैंड के साथ में मिल करके ये अवार्ड इन्होंने जीता है। और बेस्ट इमर्सिव ऑडियो एल्बम, ये ऑडियो एल्बम था इनका डिवाइन टाइड्स, उसके लिए रिकी केज को ये ग्रैमी अवार्ड मिला है। अब देखिए ये रिकी केज को पहली बार नहीं मिला है, उनका ये, उनके करियर का ये तीसरा ग्रैमी पुरस्कार है। रिकी ने इससे पहले 2022 और 2015 में डिवाइन टाइड्स और विंड्स ऑफ समाज, क्या लिखा है, समसारा के लिए बेस्ट न्यू एज एल्बम की श्रेणी में भी ग्रैमी अवार्ड जीता है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, एक पॉप सिंगर और है अमेरिका के जिनका नाम है बियॉन्से। तो इनको अपने सुपरहिट गाने, गाना ब्रेक my soul के लिए best dance, electronic recording, plastic off the sofa और जितने भी मतलब का, काफ़ी सारी कैटेगरीज है उनमें उनको ये पुरस्कार मिला है। हम इसलिए इनको पढ़ रहे हैं क्योंकि ये बत्तीसवां ग्रैमी पुरस्कार है जो इन्होंने जीता है। मतलब इन्होंने बहुत सारे ग्रैमी पुरस्कार जीत चुके हैं ये, तो एक रिकॉर्ड कायम किया है। थर्टी टू ग्रैमी अवार्ड्स जो है वो अमेरिका के पॉप सिंगर बियॉन्से ने जो है जीता है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। और सिक्सटी फाइव ग्रैमी पुरस्कारों में जो प्रमुख पुरस्कारों की जो सूची है वो यहाँ पर दे रखी है, लेकिन ये हमें याद नहीं करनी है। आप रिकी केज का नाम ध्यान रखिएगा, उनके एल्बम का नाम ध्यान रखिएगा डिवाइन टाइड्स। और उसके अलावा अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो अमेरिका के जो पॉप सिंगर है बियॉन्से, उनका नाम आप ध्यान रख सकते हैं कि वो जो है रिकॉर्ड कायम किया उन्होंने, बत्तीस ग्रैमी अवार्ड जो है वो अपने साथ लेकर के गए हैं। नेक्स्ट देखिए, डॉक्टर मनमोहन सिंह को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से यहाँ सम्मानित किया गया है। तो देखिए अब जो डॉक्टर पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह है, इनको आर्थिक और राजनीतिक जीवन में जो उनका योगदान रहा है और जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसके लिए इनको लंदन के अंदर इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स के द्वारा जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा। अब इसमें देखिए कि National Indian Students and Alumni Union United Kingdom, ये पूरा बड़ा सारा नाम है। बाद में नई दिल्ली में डॉक्टर सिंह को इससे सम्मानित करेगा। तो पहले तो ये अवार्ड जो है यूनाइटेड किंगडम में लंदन में ये अवार्ड दिया जाएगा। और ये जो है इनके जो शिक्षा के क्षेत्र, सॉरी पॉलिटिकल और जो इनका राजनीतिक योगदान है, आर्थिक जीवन में जो इनका योगदान है, उसके लिए पुरस्कार इनको बेसिकली दिया जा रहा है। नेक्स्ट देखिए ज्ञा ज्ञान पन्ना पुरस्कार, तो ये जो है कवि कवि वी मधुसूदन नायर को दिया गया है और ये जो पुरस्कार है साहित्य के क्षेत्र में जो समग्र योगदान करता है उनको दिया जाता है। इसके अंदर जो है पचास हज़ार एक रुपये की जो राशि है और गुरुवायूर जो देखिए ये जो पुरस्कार है ये इन्हीं के नाम पर है, गुरुवायूर देवस्वम। तो उन्हीं के नाम पर ये जो एक सिक्का है, सोने का सिक्का या सोने का लॉकेट है, सॉरी सिक्का नहीं है, लॉकेट है, और प्रशस्ति पत्र जो है वो विजेता को दिया जाता है। फिर देखिए उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार, आप जानते हैं उस्ताद बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक थे और भारत रत्न से भी इनको पुरस्कृत किया जा, जा, जा चुका है। तो केंद्रीय संस्कृति मंत्री जे किशन रेड्डी जो है उन्होंने रविंद्र भवन जो है नई दिल्ली का, वहाँ पर जो मेघदूत रंगमंच परिसर में 2019, 20, 21 के उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार प्रदान किए हैं और इसमें 102 कलाकारों को पुरस्कृत किया गया है जिन्होंने युवा प्रतिभाओं के रूप में प्रदर्शन कला के अपने अपने क्षेत्र में अपनी पहचान बनाई है। ये जो पुरस्कार होते हैं उसमें फोर्टी फोर्टी ईयर्स तक की एज के जो कलाकार होते हैं उनको दिए जाते हैं और पच्चीस हज़ार रुपये अंग वस्त्र और पट्टिका जो है वो इसमें प्रदान की जाती है। फिर देखिए यूनेस्को शांति पुरस्कार, तो जर्मनी की जो पूर्व चांसलर थी, अभी वाली नहीं, पूर्व जो चांसलर थी अंजेला मार्केल, उनको शरणार्थियों के स्वागत करने का जो उनका प्रयास था उसके लिए जो है यूनेस्को शांति पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। आधिकारिक तौर पर इसे फेलिक्स हॉफिएट बोगेन यूनेस्को शांति पुरस्कार कहा जाता है। सम्मान का नाम आइवरी कोस्ट के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया है, लेकिन हम तो इतना ही ध्यान रखेंगे कि यूनेस्को के द्वारा शांति पुरस्कार है जो कि एंजेला मार्केल को 2022 का दिया गया है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है तो आप थोड़ा याद रखिएगा। फिर देखिए महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार, तो महाराष्ट्र सरकार ने 2022 के लिए महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार सामाजिक कार्यकर्ता दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी उर्फ अप्पा साहिब धर्माधिकारी को दिए जाने की घोषणा की है। महाराष्ट्र भूषण जो है वो राज्य का सर्वोच्च पुरस्कार है, मतलब महाराष्ट्र जो राज्य है उसका सर्वोच्च पुरस्कार है। 25 लाख रुपए की राशि इसमें दी जाती है, वही पदक और प्रशस्ति पत्र इसके अंदर जो है वो गिफ्ट के रूप में दिए जाते हैं। तो ये था हमारा देखिए पुरस्कार और सम्मान वाला पोर्शन। इसके अंदर हमने जितने भी पुरस्कार थे वो हमने देख लिए हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा उसके अंदर हम खेल परिदृश्य को कवर करेंगे और उसके बाद में हमारा फिर एक पोर्शन ही बचेगा जो कि रहेगा अद्यतन सामान्य ज्ञान यानी कि मिसलेनियस एक्सरसाइज। तो उसको हम कंप्लीट करके फिर हम इंडिया का जो बजट है उसको भी कंप्लीट करेंगे। सो फ्रेंड्स हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you very much for listening. जल्दी से देख लीजिए वीडियोज़ को और जो भी आपको लगता है कि कहीं पर भी कुछ जो है अगर आप ऐड ऑन करना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कीजिए। आपकी कोई कोई भी क्वेरी हो तो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखिएगा। So thank you very much for listening, all the best.